नमस्कार, आप सभी का स्वागत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम चर्चा। Uttarpradesh में विधानसभा चुनाव करीब है और इस चुनाव को देखते हुए अब जो राजनीतिक दल हैं Uttarpradesh के, जो बड़ी पार्टियां हैं Uttarpradesh की या फिर देश की, वो Uttarpradesh के अलग-अलग क्षेत्रों में खुद को स्थापित करने में, क्षेत्रों में नाराज वोट बैंक को मनाने में और क्षेत्रों में छोटे-छोटे दलों को अपने साथ लाने में लग चुकी है। Uttarpradesh के पूर्वांचल की बात आज हम करेंगे, क्योंकि पूर्वांचल वो जगह है जो कहीं ना कहीं राजनीति के लिए प्रयोगशाला और छोटे दलों के लिए प्रयोगशाला कही जाती है। कहा जाता है कि पूर्वांचल के क्षेत्र में जो छोटी-छोटी पार्टियां हैं वो कई सारे बड़े प्रयोग कर देती हैं और प्रयोग करने के बाद Uttarpradesh के पूरब से ही Uttarpradesh में सरकार बन जाती है। ये पूरब वो, अ, इलाका है, ये पूरब वो जगह है जहां, अ, एक तरफा वोटिंग होती है और ये एक तरफा वोटिंग वो है जो जिसके पाले में आती है तो छप्पर फाड़ के आती है और जिसके पाले में नहीं आती है उसको इतना भी नहीं मिलता कि उसका कोई वजूद Uttarpradesh में रह जाए। पूर्वांचल की बात आज हम कर रहे हैं, यानी पूरब की बात हम कर रहे हैं, क्योंकि Uttarpradesh में देखा गया है कि बीते दिनों जो केंद्र की बड़ी पार्टियां हैं जो कि Uttarpradesh में इस वक्त सत्ता में है, BJP या फिर समाजवादी पार्टी या फिर अन्य जो राजनीतिक दल Uttarpradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर खुद को सक्रिय करने में लगे हुए हैं, लगातार पूरब की तरफ अपनी जो गाड़ी है वो घुमा देते हैं, जिसका कारण यही है क्योंकि वो जान रहे हैं कि इस बार ये पूरब अहम होने वाला है। BJP पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के जरिए Uttarpradesh में पूरब के विकास की बात कह रही है। BJP कह रही है कि हमने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे दे दिया है और इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से जो पूरब है Uttarpradesh का वो विकास की गति को और तेजी से पकड़ सकता है। इंफ्रास्ट्रक्चर सुधरेगा, शिक्षा सुधरेगी, बिजली, पानी, ये जो सारी समस्याएं थी पूर्वांचल की, ये सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अन्य राजनीतिक दल भी Uttarpradesh में सक्रिय हैं और वो लगातार पूरब की तरफ अपनी नजर गड़ाए हुए हैं। अखिलेश यादव की बात करें तो बीते दिनों उन्होंने गोरखपुर में एक, एक संबोधन भी किया। उसके पहले उन्होंने मऊ में एक बड़ी रैली की थी जहां पर ओम प्रकाश राजभर की आ, पार्टी उनके साथ मौजूद थी। तो ये जो प्रयास है, ये जो प्रैक्टिकल है Uttarpradesh में चल रहा है। फिलहाल पूरब वो जगह है जहां पर गली गली, चौराहे चौराहे, घर घर नेता हैं, जहां चाय की दुकान पर लोग बैठ करके राजनीति की बात करते हैं और वहीं से डिसाइड हो जाता है कि इस बार वोट किसे देना है या इस बार कौन नाकाम रहा है। जहां पर यह डिसाइड बैठ करके मेज पर जब चार लोग बैठते हैं तो वहां ये चर्चाएं हुआ करती हैं कि आखिर इस बार Uttarpradesh में माहौल क्या है, आखिर इस बार Uttarpradesh में कौन मजबूत दिख रहा है, कि आखिर इस बार Uttarpradesh में किसके पाले में वोट डालना है ताकि विकास को, ताकि अपनी रफ्तार को तेज किया जा सके।
पूरब की अगर हम बात करें तो 2017 के आंकड़े इस वक्त मेरे सामने रखे हुए हैं और 2017 में हम अगर पूरब की बात करें तो कुछ प्रमुख एक सौ छप्पन सीटें विधानसभा की हैं, इससे भी ज्यादा हैं क्योंकि मैं कुछ चुनिंदा इलाकों की बात ही कर रहा हूं। जो पूरब की जो प्रमुख बेल्ट है वहां पर एक सौ छप्पन विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें से BJP के पास सबसे ज्यादा एक सौ छह सीटें आई थीं। समाजवादी पार्टी के खाते में 18, बीएसपी के खाते में 12, अपना दल के पास 8, एसबीएसपी के पास 4, कांग्रेस के पास 4, निषाद पार्टी 1 और 3 निर्दलीय विधायक। एक और अहम बात यह है कि यह पूरब का इलाका वो इलाका है जहां पर 2019 का विधानसभा चुनाव के बाद जो लोकसभा चुनाव लड़ा गया वहां पर भी BJP ने बड़ी ताकत दिखाई और 22 सीटों पर खुद को काबिज करवाया। पूरब का इलाका वो इलाका जहां पर छोटी-छोटी पार्टियां हैं और ये छोटी-छोटी पार्टियां क्षेत्र के हिसाब से और जात के हिसाब से जनता के बीच जाती हैं, खुद को स्थापित करती हैं और वोट मांगती हैं। चाहे हम किसी भी राजनीतिक दल की बात करें जो छोटी हैं इन जगहों पर, वो कहीं ना कहीं जात के अनुसार ही वहां पर पनपी हुई हैं। चाहे निषाद पार्टी की बात करें, एसबीएसपी की बात कर ली जाए, अपना दल की बात कर ली जाए, ये कहीं ना कहीं अपना जो वोट बैंक है वो जात के आधार पर ही स्थापित करने में लगे रहते हैं। फिलहाल Uttarpradesh के नजरिए से देखा जाए तो समाजवादी पार्टी के पास कई सारे छोटे-छोटे जो दल हैं वो Uttarpradesh में आ, उनके पास इस पूरब के इलाके के हैं, जिसमें ओम प्रकाश राजभर की पार्टी भी शामिल है। और उनका प्रयास यही है कि इन छोटे-छोटे दलों को मजबूत करके पूरब की स्थिति को बेहतर किया जाए, क्योंकि पश्चिम ने तो Uttarpradesh को कई सारे मुख्यमंत्री दिए हैं, लेकिन ऐसा कहीं ना कहीं एक लंबे समय बाद और कहीं ना कहीं आ, शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि गोरखपुर से हमें मुख्यमंत्री मिले हुए हैं जो लगातार Uttarpradesh में सक्रिय हैं, बेहतर काम कर रहे हैं। तो उन्हें अगर टक्कर देनी है तो पूरब को मजबूत करना कैसे है, ये बाकी राजनीतिक दलों के लिए टेढ़ी खीर साबित हो रहा था और अब उसी को मजबूत करने में ये राजनीतिक दल लगे हुए हैं। कई सारे छोटे-छोटे दल समाजवादी पार्टी में शामिल हुए हैं। कांग्रेस, बसपा भी खुद को पूरब में मजबूत करने में लगी हुई है और इसी वजह से बसपा ने भी कई सारे जो सम्मेलन है वो इस पूरब की बेल्ट में किए थे। फिलहाल एक हिस्सेदारी मोर्चा है जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। यह हिस्सेदारी मोर्चा क्या है, सबसे पहले यह जान लीजिए। दरअसल 8 राजनीतिक दलों का यह हिस्सेदारी मोर्चा जो है ये बीते दिनों BJP के साथ इनका गठबंधन हुआ है। इनका यह कहना है कि आने वाला जो विधानसभा चुनाव है ये BJP के साथ जाकर लड़ेंगे। इनमें कई सारी छोटी-छोटी जो पार्टियां हैं जिनकी संख्या 8 है और ये भी कहीं ना कहीं ओबीसी वोट बैंक से बनी हुई, ओबीसी जातियों से बनी हुई आ, पूरी एक हिस्सेदारी मोर्चा है जो कि अब Uttarpradesh में BJP के साथ जाकर के 22 का चुनाव लड़ेगी। इनके बारे में अगर मैं बताऊं तो सबसे पहले मैं भारतीय मानव समाज पार्टी जो कि एक हिस्सेदारी मोर्चा की प्रमुख पार्टी है, इसके अलावा मुसहर आंदोलन मंच, शोषित समाज पार्टी, मानव हित पार्टी, भारतीय सुहेलदेव जनता पार्टी, पृथ्वीराज जनशक्ति पार्टी, भारतीय समाज, भारतीय समता समाज पार्टी और प्रगतिशील समाज पार्टी। ये शिवपाल जी वाली नहीं है, ये दूसरी है, ये प्रगतिशील समाज पार्टी है। तो ये आठ पार्टियां जो हैं, इन लोगों ने मिलकर के एक हिस्सेदारी मोर्चा बनाया है और अब ये BJP के साथ चले गए हैं। कारण क्या है? कारण यही है कि समाजवादी पार्टी के साथ कई सारे छोटे-छोटे जो दल थे वो जा रहे थे, तो BJP को भी दिखाना था कि भैया हमारे पास भी जो छोटे-छोटे दल हैं पूरब के वो हमारे पास हैं। और सबसे अहम बात यह है कि इनमें से लगभग ज्यादातर जो पार्टियां हैं वो ओबीसी वोट बैंक को बिलोंग करती हैं और एक मुसहर समाज पार्टी जो है, मुसहर आंदोलन पार्टी, आंदोलन मंच, आ, ये जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब्स को बिलोंग करती है। तो इनसे जुड़े हुए कुछ प्रमुख नेता आज हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि Uttarpradesh में जो चुनावी रणनीति है, जो चुनावी माहौल है, जो चुनावी सरगर्मियां हैं, जो चुनावी पारा है, वो दरअसल कहां पर है इस वक्त, और उस पारे में कौन सी पार्टी जो है वो ज्यादा खुद को स्थापित करती हुई नजर आ रही है। आप अगर किसी के साथ गए हैं तो क्यों गए हैं, और अगर गए हैं तो जाने के बाद नतीजा कितना बदला हुआ नजर आएगा। उनका तारुफ मैं आपको कराऊं, केवट राम धनी बिंद साहब हैं हमारे साथ भारतीय मानव समाज पार्टी से, जो कि संयोजक हैं इस आ, हिस्सेदारी मोर्चा के। इसके अलावा इंजीनियर सुनील कुशवाहा जी हैं जो कि प्रगतिशील समाज पार्टी से हैं और इस हिस्सेदारी मोर्चा के सह संयोजक हैं। Babulal Rajbhar जी हैं जो कि शोषित समाज पार्टी से हैं और हिस्सेदारी मोर्चा के प्रवक्ता हैं। इन सभी मेहमानों का स्टूडियो में स्वागत है। और अब मैं इस चर्चा को शुरू करूंगा क्योंकि पूरब की राजनीति पर चर्चा हो रही है, ओबीसी वोट बैंक पर चर्चा हो रही है और छोटे दलों पर चर्चा हो रही है। सबसे पहले मैं केवट राम जी आपके पास आना चाहूंगा, क्योंकि आप इस पूरे हिस्सेदारी संकल्प, हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक हैं। तो सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे यह है कि आखिर हिस्सेदारी मोर्चा आपने बनाया क्यों? और एक और अहम बात यह है, क्योंकि इसके पहले जहां तक मुझे जो जानकारी है, आप भागीदारी मोर्चा के भी साथ थे, अचानक वहां से अलग हो गए और अलग होने के बाद आपने हिस्सेदारी मोर्चा बना लिया, क्या कारण था इसका?
सबसे पहले मैं प्राइम टीवी स्टूडियो को धन्यवाद देना चाहता हूँ, आप लोगों ने स्टूडियो में बुलाया। जैसा आपका सवाल है, भागीदारी में संकल्प मोर्चा में मैं था, लेकिन भागीदारी जो संकल्प मोर्चा है उसमें भागीदारी के नाम पे जो ओम प्रकाश राजभर जी है, उनके दो बेटे सिर्फ वही दो लोग हैं और उसमें एक समन्वय नहीं था। और जो हम लोग की जो सोच थी, मतलब कि अति पिछड़े वंचित शोषित समाज को हक अधिकार दिलाने की बात, सबकी जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, इस नारे से काफ़ी वो परे चल रहे थे। वो खाली अपना ही मनमाना करके अपना अकेले डिसीजन ले, लेना था और कहीं ना कहीं वो अपने वंशवाद और स्वार्थ की राजनीति करते थे। इसलिए हम वहाँ से निकल कर अपने एक हिस्सेदारी मोर्चा का निर्माण किए, जिसमें हमारे आठ दल है, जिसमें चंदन सिंह चौहान जी हैं, हमारे साथ में इंजीनियर सुनील कुशवाहा जी हैं, बाबू Babulal Rajbhar जी हैं। इसी तरह आठ लोग, तमाम लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। और ये हिस्सेदारी मोर्चा के जो लोग हैं, यह वह नेता हैं जो ज़मीन पे, गांव के अंदर, कस्बों के अंदर, ज़मीनी स्तर पे शोषित समाज, अति पिछड़े समाज की लड़ाई लड़ते हैं और कहीं ना कहीं इनके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं था और मैं हिस्सेदारी मोर्चा के माध्यम से इनको एक प्लेटफॉर्म दिया। आज यह देखा जा रहा है कि हिस्सेदारी मोर्चा में आने पे Uttarpradesh के खास पूर्वांचल के राजनीति में एक तहलका मच चुका है और हिस्सेदारी मोर्चा के माध्यम से जो हमारी लड़ाई थी शोषित अति पिछड़े को हक अधिकार दिलाने की बात, इसी उद्देश्य को लेकर है हिस्सेदारी मोर्चा का हमने निर्माण किया है।
नहीं तो कैसा भूचाल, आप कह रहे हैं कि भूचाल सा मच गया है हमारा आने के बाद, कैसा भूचाल, किस तरह का भूचाल? राजनीतिक दल तो Uttarpradesh में बहुत सारे हैं, पूर्वांचल में कई सारी छोटी छोटी पार्टियां हैं जो खुद को मजबूत रखे हुए हैं, वहां पर आप अपने आप को कहां पर स्टैंड करता हुआ देखते हैं?
देखिए, अभी जब ने हमने हिस्सेदारी मोर्चा का निर्माण किया, अभी बीते 27 तारीख को हमारा गठबंधन भारतीय जनता पार्टी से हुआ और यह जो हम आठों पार्टियां हैं, इसमें से सात पार्टियां सारी पूर्वांचल की हैं और एक पार्टी पश्चिमांचल से है। और यह कोई यह पूर्वांचल के जो आज बड़े नेता हैं, जो कहते हैं कि हम ही पूर्वांचल के सबसे बड़े नेता हैं, और हिस्सेदारी मोर्चा में जो हमारे जितने भी सारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, चाहे कुशवाहा जी हों, चाहे राजभर जी हों, चाहे चौहान जी हो, चाहे पटेल जी हो, चाहे एक मुसहर समाज, जो एक ऐसा मुसहर समाज है, आज़ादी के बाद किसी भी उस मुसहर समाज को किसी ने सम्मान देने का काम नहीं किया। मैं ऐसे नेताओं के लेके आज Uttarpradesh की राजनीति में 2022 में मैं भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन करने का काम किया हूँ। बहुत लोग को, तमाम लोग नाराजगी हो रही है।
ठीक है, एक सवाल एक सवाल मैं आपसे पूछूंगा। आप भागीदारी संकल्प मोर्चा के हिस्सा थे जिसका प्रमुख उद्देश्य यही था BJP को हराना, ठीक है, लेकिन जब आप इससे अलग हुए तो आपने भाजपा को ही चुन लिया।
देखिए, जब मैं भागीदारी संकल्प मोर्चा में था तो उसमें यही थी हम लोग के उद्देश्य कि सबकी जिसकी जिस, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। लेकिन आज आज वह भागीदारी संकल्प मोर्चा है कहाँ पे? आज उसमें केवट रामधनी भी नहीं है, बाबू सिंह कुशवाहा जी नहीं है, और और तमाम जो साथी उसमें उस, उस मोर्चे से निकल चुके हैं। तो उसका उद्देश्य रह कहाँ गया है? वो तो सिर्फ राजभर जी का व्यक्तिगत और जो, जो उनके दो बेटे उन्हीं का सिर्फ मोर्चा है। और इसी नाते हम लोगों ने मोर्चा का निर्माण किया। रही बात भारतीय जनता पार्टी की, आज तमाम 2022 में तमाम आज एक गठबंधन का दौर चल रहा है, तो जो हम ही सभी राष्ट्रीय अध्यक्षों ने एक निर्णय लिया और मंथन किया कि नहीं, ये किसी बड़े राजनीतिक दल से गठबंधन करने की आवश्यकता है। और हम लोगों ने भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी दोनों पार्टियों को हम लोग मंथन किए कि किसके साथ जाया जाना चाहिए। इसमें यही हम लोगों ने सोचा कि समाजवादी पार्टी जो है ये सिर्फ ये भी वंशवाद की पार्टी है, अगर इसकी सरकार आती है तो उसमें तमाम गुंडागिर्दी, माफियागिर्दी और जो कुछ सरकारियाँ भर्ती होती तो एक ही जाति को उनकी भर्तियाँ की जाती है। और रही भारतीय जनता पार्टी, और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में यह देखा गया है वो सबको, सबका साथ सबके विकास की बात करती है और हर जाति या धर्म को लेके वह साथ चलने का काम करती है। इसी इन्हीं मुद्दों के साथ में हम
अच्छा, आप बिंद समाज से हैं और BJP में संजय निषाद अभी फिर से उनकी पार्टी उसमें जुड़ गई है, बाईस का चुनाव भी वो साथ में लड़ेंगे, एमएलसी के लिए नाम भी चला गया है, तो संजय निषाद से कुछ समस्या नहीं होगी?
देखिए, संजय निषाद जी, हम हम भी भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में हैं, वो भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो आज संजय निषाद की जो रूपरेखा है तो वह निषाद समाज से वो उनका संबंध है। मैं पूर्वांचल में बिंद समाज केवट समाज क्योंकि जो Uttarpradesh में पूर्वांचल में दस जिले इलाहाबाद हो, जौनपुर हो, गाजीपुर हो, चंदौली हो, मिर्ज़ापुर हो, इनमें बिंद समाज कई पचासों सीट पे चालीस से पचास हज़ार एक लाख की जनसंख्या पे बिंद समाज है, जो वह उनको संजय निषाद को नेता नहीं मानता। इसलिए कहीं भारतीय जनता पार्टी को लगा कि नहीं बिंद समाज के भी नेता की आवश्यकता पड़ी, इसलिए हमसे उन्होंने गठबंधन किया।
ठीक है, मैं सुनील कुशवाहा जी आपके पास आना चाहूँगा। हाँ, जहाँ का ये हिस्सेदारी मोर्चा है, क्योंकि आप लोग पूरब की बात कर रहे हैं और पूरब में कई सारी समस्याएं हैं, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि इसमें से जो ज़्यादातर नेता हैं आपके हिस्सेदारी मोर्चा में वो ओबीसी हैं, या आपकी जो ये हिस्सेदारी मोर्चा है ये कहीं ना कहीं ओबीसी वोट बैंक को देखते हुए बनाया गया है। कहा जाता रहा है कि समाजवादी पार्टी के खाते में सबसे ज़्यादा ओबीसी वोट बैंक आता है, लेकिन 2017 और 2019 में आप लोगों ने उसको पलट दिया था। BJP, क्योंकि अब BJP के साथ आप लोग हैं तो BJP ने उसे पलट दिया था और BJP अपने खाते में 2017 और 19 में ओबीसी का जो वोट बैंक था वो लेकर आई थी। इस बार कहा जा रहा है कि ये ओबीसी काफ़ी नाराज़ है, अखिलेश यादव कह रहे हैं, समाजवादी पार्टी कह रही है, कुछ और राजनीतिक दल जो है वो कह रहे हैं कि ओबीसी जो है वो काफ़ी नाराज़ है। ओम प्रकाश राजभर उसका एक जीता जाता सबूत भी है, इसी वजह से वो पार्टी से BJP से अलग भी हो गए थे। आपको लगता है कि आप लोग जब इस BJP से के साथ आपका जो गठबंधन हुआ है उसके बाद ये जो ओबीसी वोट बैंक नाराज है ये फिर से एक बार BJP के पास आएगा? आएगा तो क्यों आएगा?
निश्चित तौर पर ओबीसी वोट बैंक जो है भाजपा के साथ था और है और ये अभी भी रहेगा। इसके पीछे कारण ये है कि जो और पार्टियां हैं, खासतौर से समाजवादी पार्टी का आपने जिक्र किया, तो कहने के लिए वो ओबीसी समाज की प्रतिनिधित्व करने वाली पार्टी कही जा रही है या कही गई, लेकिन उसका कुछ खास जातियों पर विशेष प्रभाव रहा और ओबीसी में बहुत सारी जातियां हैं और ओबीसी जातियों में उन जातियों का प्रतिनिधित्व को उन लोगों ने मौका नहीं दिया। इसके कारण से वह वोट बैंक वहां से खिसक कर एक बार मौका दिया, लेकिन उसके बाद खिसक कर भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा और भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसने उदाहरण प्रस्तुत किया कि ओबीसी के तमाम जातियों को उन्होंने, भले ही वो जाति और इस तरह की राजनीति में विश्वास नहीं करते, लेकिन चूंकि समाज के उत्थान के लिए सभी जातियों का, देश के उत्थान के लिए सभी जातियों का विकास जरूरी है, इस बात को दृष्टिगत रखते हुए सभी जातियों के नेताओं को उन्होंने प्रतिनिधित्व दिया। शासन, सत्ता और नौकरी में भी भागीदारी करने का वो पूरा प्रयास कर रहे हैं। इसलिए भले ही कुछ तमाम समस्याओं को लेकर ओबीसी वोट बैंक नाराजगी जरूर जाहिर कर रहा है, लेकिन अंतोगत्वा वह OBC vote bank Bharatiya Janata party के साथ स्टिक्ड है।
अच्छा, हाँ, आप इंजीनियर भी हैं साहब, जहाँ तक मुझे पता है आपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। पूर्वांचल का जो इलाका है वहाँ पर शिक्षा बहुत बेहतर नहीं है, शिक्षा की जो स्थिति है वो बहुत बेहतर नहीं है। आप अगर 2022 में सत्ता में आते हैं, फिर से BJP रिपीट करती है, क्योंकि आपका जो हिस्सेदारी मोर्चा है ये BJP के साथ गया है, तो आप लोगों को भी उसमें हिस्सेदारी मिलेगी। और क्योंकि आप लोग लगातार कह रहे हैं कि हिस्सा मिलना ज़रूरी है और इसी वजह से हिस्सेदारी मोर्चा आपने इसका नाम भी दिया है। आपको हिस्सा अगर मिलता है तो पूरब की जो शिक्षा है, बदहाल शिक्षा, उसको बेहतर करने के लिए और क्या प्रमुख कदम उठाएंगे? क्योंकि कई सारे प्राइमरी स्कूल हैं जहाँ पर पढ़ाई नहीं होती, टीचर नहीं आते हैं, शिक्षा की जो स्थिति है वो बेहतर नहीं, क्योंकि पूरब के कई सारे जगहों के दौरे मैंने भी किए हैं, मैं भी गया हूँ और मैं भी खुद भी पूरब से हूँ। तो मैं इस बात को कहना चाहूँगा कि वहाँ पर जो शिक्षा की स्थिति है उस स्थिति को आप लोग बेहतर करने के लिए क्या आ, संकल्प रखे हुए हैं या क्या कोई बातचीत इसको लेकर हुई आपकी?
निश्चित तौर पर पूर्वांचल की जो स्थिति है, जैसे कि शिक्षा बदहाल है, आप लोग का कहना है कि उस क्षेत्र में शिक्षा शिक्षण संस्थान नहीं है और स्कूली शिक्षा और हायर एजुकेशन का सिस्टम बहुत ख़राब है। अभी अभी आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वहाँ पूर्वांचल में एक राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना करी और उनके एजेंडे में लगभग दस विश्वविद्यालयों की स्थापना Uttarpradesh में था और उन्होंने लगभग उस वादे को पूरा किया। और पूर्वांचल में जो अभी स्थापित विश्वविद्यालय जिसका उद्घाटन अभी किया गया, ये एक उदाहरण है कि भारतीय जनता पार्टी ऑलरेडी शिक्षा के दिशा में काफ़ी काम कर रही है। और हम लोग जैसे कि शिक्षा व्यवस्था बहुत बदहाल है, उसके पीछे जो पुरानी सरकारें थी, निश्चित तौर पर उन्होंने अगर काम किया होता तो आज आज़ादी मिले हुए सत्तर साल हो गए और पीछे दस साल पहले तो दूसरी सरकारें थी, पाँच सात साल पहले देश में भी और प्रदेश में भी दूसरी सरकारें काम कर रही थी। और आज अगर ये बदहाली की स्थिति थी, यही अपने आप में एक उत्तर है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने वाले दिनों में शिक्षण संस्थाओं को जैसे अभी बेहतरी की तरह कर रही है, वो इन्होंने कई सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी बनाई और आगे भी ये शिक्षा की दिशा में काम करेंगे। और जब हम लोगों को हिस्सेदारी, जो कि हिस्सेदारी मोर्चा नाम है, हम लोगों ने शासन में और नौकरियों में और जो पिछड़ी जातियां हैं और तभी सभी जातियों के लिए उचित प्रतिनिधित्व की मांग को लेकर ही हम लोग लड़ाई भी लड़ रहे थे अलग अलग दलों के रूप में। और जब हिस्सेदारी मोर्चा के रूप में गठबंधन में हम लोग आए तो हम लोगों का ये एजेंडा और सुदृढ़ हुआ है कि शासन और सत्ता में, समाज में, नौकरियों में, शिक्षा में, हर क्षेत्र में समाज के हर वर्ग को उचित प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। और इस चीज़ को हम लोग हिस्सेदारी मोर्चा के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन की जब सरकार बनेगी तो उसमें इस एजेंडे को हम लोग लागू करेंगे।
अच्छा, ये अपोजिशन बार बार इस बात को क्यों कह रहा है कि जातिगत जनगणना सरकार नहीं करवाना चाहती है?
ये जातिगत जनगणना, देखिए सरकार के पास तमाम पॉलिसीज हैं, उस पर भी वो काम कर रही है। इस इस मुद्दे को विपक्ष बार बार उठाकर एक क्लैश स्थापित करना चाहता है, एक संदेश देना चाहता है कि वर्तमान जो सरकार है वो ओबीसी के खिलाफ है, जबकि ऐसा नहीं है। उसमें तमाम समितियों की रिपोर्ट्स भी हैं और आने वाले दिनों में, अभी पीछे के दिनों में बहुत सारी दूसरी समस्याएं थी जिस पर फोकस करना बहुत जरूरी था और सरकार उन मुद्दों पर फोकस कर रही है। इसके अलावा जातिगत जनगणना के लिए उसके पास अपने एजेंडे हैं, उस पर वो काम करेगी।
ठीक है, हाँ, हमारे साथ Babulal Rajbhar जी भी हैं जो कि इस हिस्सेदारी मोर्चा के प्रवक्ता हैं। बाबूलाल जी, मैं आपसे ही पूछना चाहूँगा कि आप राजभर हैं और एक राजभर और थे BJP में इससे पहले, मंत्री भी थे, नाराज़ होकर उन्होंने पार्टी छोड़ दी, फिर उन्होंने कहा कि मैं उसके साथ जाऊंगा जो मेरी मांगे मानेगा। कुछ दिन तक चला कि शायद BJP के साथ चले जाएं, लेकिन एकाएक फिर वो सपा वाले हो लिए। तो ये जो राजभर हैं, इनका जो वोट बैंक है, बताया जाता है कि पूरब की कुछ सीटों पर बहुत ज़्यादा मजबूत है। आप उस वोट बैंक को, आप उस जो उनका जो जो उन्होंने स्थापित की हैं चीज़ें अपने क्षेत्रों में, आ, उसको किस नज़रिए से देखते हैं और क्या उन चीज़ों को पार्टी में BJP के साथ लेकर आए हैं, उस वोट बैंक को लेकर आए हैं?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल से मैं जो भी हमें देख रहे हैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं और आपको भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने हमारी बात को हम दर्शकों तक, हमारे शुभचिंतकों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। देखिए, ओम प्रकाश राजभर के पास कहाँ राजभर समाज है?
हम्म।
2017 में, 2014 में चुनाव हुआ लोकसभा का, उसमें सारे दलित पिछड़े वर्ग के जो भी लोग हैं झूम करके भाजपा भाजपा को वोट दिया।
हम्म।
2017 में सपा बसपा के नीतियों से, कुनीतियों से प्रभावित होकर के पूरे दलित शोषित वंचित समाज, पिछड़ा समाज भाजपा को वोट दिया, प्रचंड बहुमत दिया।
हम्म।
और उसके बाद से हाँ, BJP ने एक, हम तो उसको गलती कहेंगे, BJP ने गलती किया कि राजभर समाज का चेहरा ओम प्रकाश राजभर को बनाया। यदि 2017 में ओम प्रकाश को चेहरा नहीं भी बनाती तो 2019 की 19 के चुनाव की तरह राजभर समाज BJP को वोट करता। अब देखिए, 2019 में चुनाव हुआ, 2019 में ओम प्रकाश राजभर BJP के साथ नहीं थे।
अच्छा।
यदि राजभर समाज उनके साथ होता तो हर सीटों पर उनके प्रत्याशियों का जमानत जब्त हुआ। घोसी का उपचुनाव में उनका प्रत्याशी 9000 समथिंग वोट पाया था।
हम्म।
लोकसभा के चुनाव में उनके समधी जिनके लिए जो जिस घोसी विधान लोकसभा के लिए उन्होंने BJP के साथ अपना नाता तोड़ा, उस सीट पर उनका प्रत्याशी पांच जो विधानसभा को मिलकर के एक लोकसभा बनता है, मात्र बत्तीस हजार कुछ वोट पाया।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम कैसे मान लें कि राजभर समाज उनके साथ है?
कभी चुनाव देखिए, लोगों की परख तब होती है जब चुनाव में आदमी उतरता है। रैली दिखा करके, भीड़ दिखा करके, जिसके पास भी साधन संसाधन हो वो तो दिखा सकता है। लेकिन आप लोग, आपके मैं चैनलों के माध्यम से, मैं चैनलों के माध्यम से सुनता हूं कि राजभर समाज ओम प्रकाश के साथ है, ओम प्रकाश के साथ है। कोई एक उदाहरण दे दीजिए कि जो ओम प्रकाश राजभर के साथ कोई किसी भी सीट पर समाज उनके साथ
ये मऊ वाली रैली क्या थी?
रैली और वोट दोनों देखिए, मऊ वाली जो रैली थी वो तीन लोगों की वो रैली थी, ओम प्रकाश राजभर की रैली नहीं थी।
अच्छा। हम्म।
वो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय वो राष्ट्रीय अध्यक्ष कर लीजिए, पूर्व मुख्यमंत्री कर लीजिए, उनके सम्मान का वो रैली था। और ये आपके मऊ के जो विधायक हैं मुख्तार अंसारी जी, उनके लोग लगे हुए थे और राजभर समाज के भी लोग उनके साथ थे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
लेकिन वो लोग, वो, वह वोट, वह भीड़ जो है वोट में कन्वर्ट ना कभी हुआ है और ना कभी होगा।
अच्छा।
हुआ है तो बताइए हमको, कहाँ कन्वर्ट हुआ है। लोग 2019 में अकेले चुनाव लड़े, उनके सारे प्रत्याशियों की जमानत जब्त हुई। जिस सीट के लिए वो लड़े उनके सीट की तीस हजार, इकतीस हजार समथिंग थी, तो कैसे मान ले कि राजभर समाज उनके साथ है।
अच्छा, ठीक है। ये बताइए, एक चीज़ और है, ओम प्रकाश राजभर तो ये बात कह रहे हैं कि वो हनुमान बन के अखिलेश को राम की तरीके Uttarpradesh का मुख्यमंत्री 22 में बना देंगे। आप इस बात से कितना सहमत हैं और इस बात का क्या जवाब आप देना चाहेंगे ओम प्रकाश राजभर को?
देखिए, ओम प्रकाश राजभर शुरू से समाज को गुमराह करने का काम किए।
अच्छा।
उस रैली में आपको याद होगा कि वो कहे थे कि भाजपा के 150 विधायक हमारे साथ हैं। लोगों ने, आप जैसे लोगों ने प्रश्न किया कि कौन-कौन लोग हैं, तो उन्होंने कहा कि 27 तारीख को सब पता चल जाएगा। क्या आपने किसी विधायक को देखा? उन्होंने कहा था कि इस रैली में तीन विधायक, तीन हेलीकॉप्टर आएगा। लोगों ने, आप जैसे लोगों ने पूछा कि तीसरा हेलीकॉप्टर में कौन आएगा, उनका कहना था कि 27 तारीख को आप आइए खुद भी देख ले। क्या तीसरा हेलीकॉप्टर आपने देखा? तो देखिए कितना वो सत्य बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उनको खुद पता नहीं होता।
अच्छा, तो ये तो कह रहे थे कि मैंने पार्टी इसीलिए छोड़ दी थी, अपना पद इसीलिए त्याग दिया था क्योंकि ओबीसी के जो वर्ग के लोग हैं उनके लिए कोई काम सरकार नहीं करना चाह रही थी। मेरे बार-बार प्रस्ताव देने के बाद भी कुछ वो लोग सांस नहीं ले रहे थे। जो छात्र हैं उनकी छात्रवृत्ति तक पर भी कई सारे सवाल खड़े कर दिए गए थे ओबीसी छात्रों के। तो इस तरह की बातें तो उन्होंने कही थी अपने समाज के लिए पद त्यागते वक्त।
उनको सीट छोड़ने के बाद 2019 का चुनाव हुआ है। यदि वो समाज के लिए छोड़े होते, समाज उनके साथ होता, तो उनके प्रत्याशियों का 2019 में जमानत जब्त नहीं हुआ होता।
अच्छा।
ये तो कहने के लिए हम भी कुछ कह सकते हैं, वो भी कुछ कह सकते हैं। आपके चैनल से कभी अब आधा घंटा पहले देखते थे तो वो वैसे हमारे साथ है, फिर दूसरे आधे घंटे के बाद कोई चैनल उनका इंटरव्यू लेता है तो नहीं, वो वैसे हमारे साथ नहीं है। तो ये झूठ बोलना उनकी आदत है, झूठ बोल करके लोगों को गुमराह करना उनकी आदत है। लेकिन अब समाज जाग चुका है, समाज जान चुका है, अब ऐसा नहीं होगा।
ठीक है, ठीक है। केवट राम जी, मैं आपके पास आऊँगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि छोटे-छोटे दल सपा में कई सारे हैं, इनके बारे में अभी आपने बताया भी, लेकिन इन छोटे दलों के साथ पूरब के कई सारे बड़े नेता भी सपा में चले गए हैं, जिसमें राम प्रसाद चौधरी हैं, रमाकांत यादव हैं, बलेश्वर यादव हैं, कालीचरण राजभर हैं, उमेश पांडे हैं, इंद्रजीत सरोज जैसे बड़े नाम। कुछ दिनों पहले रैलियां भी सपा ने की हैं। ओबीसी वोट बैंक या फिर पूरब का जो वोट बैंक है वो भी वहाँ पर इकट्ठा होते हुए दिखाई दिया था। आपको नहीं लगता कि इस बार कुछ नुकसान होने वाला है BJP को, या सपा का ये जो भीड़ तंत्र है या फिर ये जो शक्ति प्रदर्शन वो दिखाती हैं सड़कों पर, अखिलेश यादव जो दिखाते हैं, ये सिर्फ सड़क पर ही सिमट के रह जाएगा?
देखिए, जैसे आपने कहा कि पूर्वांचल के तमाम बड़े बड़े नेता समाजवादी पार्टी में शामिल हुए, कहीं से छोड़ के कहीं जा रहे हैं, तो देखिए जो बड़े बड़े नेता सपा में जा रहे हैं तो वो अपने निजी स्वार्थ के लिए, अपना विधायक बनने के लिए वो जा रहे हैं, क्योंकि उनको जनता से और उनके अपने क्षेत्र में अगर उनके अगर अगर वो कोई विधायक BJP छोड़ के या फिर कोई बसपा से छोड़ के कहीं गया होगा तो वो अपने क्षेत्र में काम नहीं किया होगा या फिर उसे उस पार्टी से टिकट नहीं मिलता होगा, अपने टिकट के चक्कर में समाजवादी पार्टी में वह जा रहे हैं। रही बात जो छोटी छोटी पार्टियाँ का, अभी तो समय अभी काफ़ी है, अभी आचार संहिता लगने दीजिए। जो छोटी छोटी पार्टियाँ अखिलेश साथ में जा रही है, ऐसा न हो कि वो वापस निकल के वो भारतीय जनता पार्टी में हमारे हिस्सेदारी मोर्चे के गठबंधन में आ जाएं।
अच्छा, ऐसा भी हो सकता है।
हाँ, ऐसा भी हो सकता है।
क्या कुछ है क्या संपर्क में आपके कुछ?
हाँ, देखिए अभी तो हम हमारे हिस्सेदारी मोर्चा में कुछ और राजनीतिक दल हम शामिल करने वाले हैं, जिसकी घोषणा जल्द ही एक दो दिन में हो जाएगी। और ये भी हो सकता है, जैसे हमारे यहाँ हमारे ओम प्रकाश राजभर जी हैं, हाँ, उनका भी कोई गारंटी थोड़ी है। और पता चला कि मतलब दिसंबर के महीने में और चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी की झोली में आके गिर जाएं, तो यह तो आना जाना लगा रहता है। लेकिन जो समाजवादी पार्टी की जो नीतियाँ हैं वह सही नहीं है। भले अखिलेश जी कहते हैं हम 400 सीट जीतेंगे, अब अखिलेश जी सुने कि वो ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया से पढ़े हुए हैं और राजनीति में मतलब क्या कहते हैं पिताजी के प्रयासों से वो राजनीति में आ गए हैं। 400 सीट वो अकेले जीतेंगे। हर चुनाव में तो मतलब 10, 15, 20 निर्दल विधायक चुनाव जीत जाते हैं।
तो तीन सीट दे तो रहे BJP.
हाँ <laughs> नहीं, नहीं जो जो हर चुनाव में निर्दल प्रत्याशी चुनाव जीते वो क्या जीतेंगे नहीं क्या उनके हिसाब से? तमाम ऐसे प्रत्याशी हैं जो किसी पार्टी चुनाव लड़ते हैं, अपने अच्छे कामों से वो चुनाव जीत जाते हैं और तीन सीट BJP में दे रहे हैं। मुझे जो 400 सीट कहते हैं, जो हिस्सेदारी मोर्चा भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन की है, मैं कहता हूँ तीन सौ पैंसठ सीट हमारा संकल्प है, तीन सौ पैंसठ सीट भारतीय जनता पार्टी को हम लोग ला के दिखाएंगे और माननीय योगी जी को फिर से मुख्यमंत्री बनाएंगे हिस्सेदारी मोर्चा भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में।
ठीक है, सुनील कुशवाहा जी, मैं आपके पास आऊँगा। आ, ये बताइए, पूर्वांचल में शिक्षा के अलावा भी कई सारी समस्याएं हैं, क्योंकि कहा जाता रहा है कि पूर्वांचल ऐसी जगह है जहाँ पर बिजली की समस्या है, जहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन की समस्या है, जहाँ पर सड़क की समस्या है, जहाँ पर गरीबी बहुत है, जहाँ पर रोज़गार की समस्या सबसे अहम है, क्योंकि पूर्वांचल का व्यक्ति सबसे ज़्यादा दूसरे प्रदेशों में रोज़गार ढूंढते हुए जाता है। किसान बदहाल है, किसान परेशान है। ये सारी जो समस्याएं हैं, कहीं ना कहीं इन समस्याओं के बीच आप भी रहते होंगे। क्या बीते सालों में इन समस्याओं में कुछ अंतर आया है? दूसरी चीज, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जो कि सरकार ने सौगात दी है, देशवासियों को, प्रदेशवासियों को और खासकर Uttarpradesh के पूरब के हिस्से को। तो क्या इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के आ जाने के बाद कुछ स्थितियां बदलेंगी?
निश्चित तौर पर, जैसे कि पूर्वांचल में जो समस्याओं की बात आपने की, खासतौर से बिजली की बात की और सड़कों की बात की, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि पीछे की सरकारों में बिजली की यह स्थिति थी कि रोस्टर प्रणाली लागू हुआ करती थी प्रदेश में, कि किसी हिस्से में बिजली आएगी तो दूसरे हिस्से में नहीं आ पाएगी। लेकिन आज की स्थिति और इस सरकार के दौरान बिजली की जो स्थिति है वो लगभग प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में ज़्यादातर समय तक बिजली उपलब्ध है और बड़े शहरों में और छोटे शहरों में 24 घंटे बिजली उपलब्ध है। ग्रामीण क्षेत्रों में भी अधिकाधिक मात्रा में जितनी उपयोगिता है, जरूरत है, उतनी बिजली सरकार दे रही है। रही बात सड़कों की, इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में सड़कों का जितना विकास भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है और Uttarpradesh में जो सड़कों का जाल बिछा है इसको कोई भी देख सकता है। और पीछे की सरकारों में सड़कें ग्रामीण क्षेत्रों को भी लिंक नहीं कर पाती थी, तमाम ऐसी सड़कें नहीं थी जहां पहुंच हो ग्रामीणों की। आज इस सरकार में सड़कों का जाल बिछा हुआ है और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन होने के बाद और इसका जो पूर्वांचल के तमाम जिलों से जो संपर्क है, आसपास की लगभग जिलों की आबादी, ग्रामीण क्षेत्र की आबादी, उसके विकास में बहुत तेजी आएगी, क्योंकि ये सुगमता से ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था को सुदृढ़ करेगा।
ठीक है babulal rajbhar जी, मैं आपसे बस इतना पूछना चाहूँगा, कम शब्दों में बताइएगा कि अब अपनी ताकत आप लोग कैसे दिखाएंगे, क्या कोई रणनीति तय की हुई है? क्योंकि जितने भी छोटे दल समाजवादी पार्टी के साथ या अन्य राजनीतिक दलों के साथ गए हैं तो उन्होंने रैलियां करी हैं Uttarpradesh में। आप BJP के साथ हो तो लिए हैं, लेकिन ताकत कैसे दिखाओगे भाई आप?
जैसे सभी सभी राजनीतिक दल अपनी ताकत दिखाते हैं, चुनाव से पूर्व अपनी ताकत दिखाते हैं
कैसे?
रैली के द्वारा।
अच्छा, रैली है क्या आप?
जी, रैली है पहली दिसंबर को हमारे मोर्चे से संयुक्त रैली होगी, तो रैली में दिखेगी आपको।
अच्छा, तो अभी आप कह रहे थे कि रैली वोट में नहीं कन्वर्ट होता, लेकिन आपके यहाँ जो लोग आएंगे वो वोट वाले
सभी कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं ना।
अच्छा, मतलब आपको भरोसा है कि ये जो हिस्सेदारी मोर्चा है और इसकी रैली में जो लोग आएंगे वो आपको और, और BJP को वोट देंगे।
रैली में सभी कन्वर्ट नहीं कर
ठीक है, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस परिचर्चा में जुड़ने के लिए। तो साथियों, आज हमने बात की Uttarpradesh में पूर्वांचल को लेकर और हिस्सेदारी मोर्चा को लेकर। हिस्सेदारी मोर्चा वो मोर्चा जिसके साथ आठ राजनीतिक दल हैं और अब वो BJP के साथ हो लिए हैं, ये कहते हुए कि हमें Uttarpradesh का विकास चाहिए, हमें पूरब का विकास चाहिए, हमें हिस्सेदारी चाहिए बराबर की, और वो सिर्फ सड़क पे ही नहीं सत्ता में भी। और इसी नारे के साथ ये लोग अब BJP के साथ हो चुके हैं और इनका ये कहना है कि 22 में अगर सरकार BJP की एक बार फिर से बनती है तो जो पूरब का हिस्सा है उसकी तस्वीर कुछ और होएगी। ये जो राजनीतिक दल खोए हुए थे इनको BJP ने नया चेहरा, नई जगह दे दी है और ये पूरब को नई जगह, नई ऊंचाइयों पर पहुंचा देंगे। तो आज की परिचर्चा में इतना ही है। मैं अनुमति, नमस्कार।